देश में चुनावों का शंखनाद पहले चरण की वोटिंग के साथ ही शुरू हो गया है। आज देश की 102 सीटों पर मतदान हुआ और पहले चरण में 1625 उम्मीदवारों ने अपनी किस्मत का फैसला लगभग साढ़े 16 करोड़ वोटर्स पर छोड़ दिया है। इसके अलावा अरुणाचल और सिक्किम की बानवे विधानसभा सीटों पर भी आज मतदान हुआ। बता दें कि देश की 102 लोकसभा सीटों पर भाजपा और विपक्ष के बीच कड़ा मुकाबला देखने को मिला है, लेकिन इन 102 सीटों में से कुछ 14 सीटें ऐसी हैं जहां इंडिया बनाम इंडिया की ही फाइट देखने को मिलने वाली है। सबसे पहले बात इन 102 सीटों की, जहां उन 2019 के चुनाव में 102 में से उनचास सीट एनडीए के हाथ लगी थी तो 45 सीट विपक्ष के पाले में गई थी। लेकिन यहां गौर करने वाली बात यह है कि जिन जिन सीटों पर भाजपा और कांग्रेस में सीधी लड़ाई थी, वहां हार का सामना कांग्रेस को ही करना पड़ा था। आंकड़ों की माने तो 36 सीटों पर भाजपा और कांग्रेस के बीच कोई नहीं था, जिनमें से 30 सीटें भाजपा तो मात्र 6 सीटों पर ही कांग्रेस अपनी जीत दर्ज करवा पाई थी। 2019 के मुकाबले इस बार पूरी 45 सीटों पर भाजपा और कांग्रेस के बीच कड़ी टक्कर देखने को मिलने वाली है। अगर हम पिछली बार यानी कि 2019 का ट्रेंड देखें तो 36 में से 30 सीटें भाजपा जीतती है, मतलब इस बार भी हो सकता है कि 45 सीटों पर भाजपा को एक बार फिर ज्यादा से ज्यादा जीत हासिल हो। इस बात का हम आपको एक और उदाहरण देते हैं। अगर हम थोड़ा और पीछे जाएं, बात 2009 और 2014 के आम चुनावों की करें तो इन दोनों चुनावों में कांग्रेस को भाजपा के सामने घुटने टेकने पड़े थे। यानी कि 2009 में 173 सीटों में जहां भाजपा और कांग्रेस के बीच सीधी लड़ाई थी और यहाँ भी भाजपा को तिरानवे तो कांग्रेस को सिर्फ 80 सीटों पर ही जीत हासिल हुई थी। और ठीक ऐसा ही 2014 में होता है जब देश की एक सौ नवासी सीटों पर भाजपा और कांग्रेस के बीच सीधा मुकाबला होता है, तब कांग्रेस को महज 23 सीटों पर जीत हासिल करती है और बाकी की एक सौ छियासठ सीटें भाजपा की झोली में जाती हैं। अब बात करते हैं इंडिया बनाम इंडिया गठबंधन की। लोकसभा चुनाव 2024 से पहले विपक्षी दलों ने इंडिया ब्लॉक के बैनर तले एकजुट होने की कोशिश बखूबी की, लेकिन कोशिश बहुत सफल नहीं रही। सीट शेयरिंग पर बात नहीं बनी। यही वजह रही कि पश्चिम बंगाल, पंजाब, केरल और जम्मू कश्मीर जैसे कई राज्यों में गठबंधन नहीं हो सका। अब स्थिति ये है कि पहले ही चरण में कई सीटों पर इंडिया ब्लॉक में शामिल कई विपक्षी दल एक दूसरे के खिलाफ चुनाव लड़ रहे हैं। पहले चरण में 14 सीटों पर इंडिया ब्लॉक के सहयोगी एक दूसरे के खिलाफ लड़ रहे हैं। पहले चरण में पश्चिम बंगाल की 3 सीटों पर चुनाव है तो तीनों सीटों पर विपक्षी दल आपस में ही भिड़ रहे हैं। पश्चिम बंगाल के अलावा असम में टीएमसी और आप के उम्मीदवार आमने सामने हैं, तो वहीं लक्षद्वीप में कांग्रेस का मुकाबला एनसीपी से है। देखा जाए तो अब ये विपक्ष के सामने दोहरी समस्या है। एक तो भाजपा को हराना अपने आप में ही एक बहुत बड़ी चुनौती है, तो अपने ही लोगों से लड़ना india alliance के लिए दूसरी बड़ी समस्या है। इस मुद्दे पर आप क्या अपनी राय रखते हैं, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। बाकी देश और दुनिया की खबरों के लिए देखते रहें jansatta.